और इस ठग ने तो जो पैसे चुराए उसको तो अपने परिवार वालों के और अपने मित्रों के पास भेज दिये यह तो सरकारी पैसा है ना इस ठग ने अपनी जेब से कौन से पैसे कर्च किये हैं यह सवाल का जवाब इससे पूछा जाए जिसके माद्यम से सर्वे कराये जा रहे हैं एबी पी नियूज किसका चैनल है आपको सबको मालूम है किसी को चुपा तो है नहीं है देखिए उसने कोई स्कूल नहीं बनवाया आप मुझे बताईए आप सारे मीडिया के साथी मैं सब सब पूछना चाहता हूं और चोटे ठग से भी पूछना चाहता हूं उसकी पूरी टीम से भी पूछना चाहता हूं कि कौन से स्कूल और कौन से कॉलिज बनवाये और इसको कहने से पहले इसको बताने से पहले छोटा ठग अपने जो सत्तर वादे दिल्ली की जनता से किये थे एक बार जरूर उस पर निगहा डाल ले और एक एक करके बताए उस कि जो हमने स्कूलों की हाला सुधारी है उस वज़े से चार लाख बच्चे जो निजी स्कूलों में पढ़ते थे वो बच्चे अब सरकारी स्कूलों में आ गए हैं अपना नाम कटा के तो मुझे यह बताईए कि जो चार लाख बच्चे आया है चार लाख बहुत बढ़ी संकिया है वो चार लाख बच्चे जो आए हैं तो इस कूलों की संक्या बढ़िनी चाहिए वो तो बढ़ नहीं कितने है 20,000 इसकोल आपके पास कहां से है रिकॉर्ड कि 20,000 इसकोल में तो मैं कह था हूं 1000 इसकोल बन जाएंगे एक सकोल में अगर 20 भी हो गए तो 1000 इसकोल तो होई न होगे चीठे किसी ते यह इसी से आप लगा सकते हैं जुट बोला दूसी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर चार लाख बच्चे आए हैं, तो पचास स्कूलों को अन्ने उन स्कूलों में मर्च क्यों किया जा रहा है, मतलब पचास स्कूलों को खतम क्यों किया जा रहा है, इसी से आपको पता लग जाएगी कि वो केजरिवाल वा जो आपको धोका दिया जा रहा है, उस धोके में आप न आएए। और इस ठग ने तो जो पैसे चुराए उसको तो अपने परिवार वालों के और अपने मित्रों के पास भेज दिये यह तो सरकारी पैसा है ना इस ठग ने अपनी जेब से कौन से पैसे करच किया है सवाल का जवाब इससे पूछा जाए क्या इसने अपने जेब से अपने पिता जी की जेब से या अपने माता जी की प्रॉपर्टी में से कोई पैसा खरच करके एक स्कूल बनाया है या एक क्लासरूम बनाया है या इस जनता और खासतर पर ऐसी सब प्लान का पैसा चुराया है जो 50,000 करोड से ज्यादा उसमें से बनवाएं ये सवाल का जवाब है इससे अब पूछिए ठग से कि तुने अपने पास से कैसे कौन से अपने पिताजी के पास से माताजी के पैसे से या अपनी तनका से जो IRS में थे तुम या जो IRS में रहते वे रिश्वत ली थी उस पैसे से कौन सा स्कूल मनवाएं यह देखें यह तो जो सर्वे आते हैं आपको मालूम है सारे के सारे सर्वे प्राइव जीत और किसके द्वारा कराए जा रहे हैं और कौन है जिसके माध्यम से सर्वे कराए जा रहे हैं एबी पी नियूस किसका चैनल है आपको सबको मालूम है किसी होता हो ता रहे जो जीत रहा है उसी को दे दो काई को अपनी वोट खराब कर यह लोगों का है हाला कि यह तरीका बिल्कुल गलत है आप व्यक्ति को समझे व्यक्ति के साथ में जो टीम है उनको देखिए जो पार्टिय उसको देखिए व्यक्ति की योगता देखिए ऐसे ही न आजाए तो आपको देखेंगे कि खेजरी बार पूरी दिल्ली को जो है होडिंगों से पाट देता आता नहीं होता हर पंदर में दिन में आप देखें कोजरी वाल का एक नया होडिंग आपको पूरी दिल्ली में दिखाई देगा ठीक इसी तरह से और सीखा कहां से है वहीं से सिका है बड़े ठक से क्योंकिते बड़े ठक कजो करोड़ रुप्या हर दिन का फिरति दिन Ge breakdown सिर्फ उसके विज्ञापन में खर्च करें यह सारा कशारण देश की जनता का आप सब का पैसा है टेक्सपेर का पैसा है जिसे ये लोग खर्च करते हैं और वैसे भी ऑफिशली जो पिर्चार का जो दिल्ली सरकार का ही बजट है साड़े पांसो करोड रुपे साला ना गए कहां से आता है ये पैसा इस पैसे में कितने लोगों को नोगरी मिल सकती है कितने लोगों को रोजगार मिल सकता है तो ये जो सारी चीज़े है केवल पिर्चार है मैं समझता हूँ हम लोग निश्चित रुप से अगर इनकी तरह पिर्चार की बात की जा हम वो पैसा नहीं खर्च कर सकते पर हम अपनी महनत से रात दिन अपना काम करके लोगों के साथ रहे के गली महल में जाके हर जगे जाके हम लोगों को समझा सकते हैं कि वहीं वाकिए मैं आपको किस तरह से वोट देनी चाहिए किस तरह से वोट देनी चाहिए ताकि आपके हकों का रक्षा की जा सके सवाल का जवाब मैं भी देना चुपा देखे 42 बड़ा होता है या चालिस बड़ा होता है ना तो बड़े ठक के 42 छोटे चक के 40 इसलिए तो आज नामकरण हुआ है और भानुजी ने भी मुझे याद दिलाया कि यह ठगाले यहां पेसे नागपूर में इनका हेड़कौाटर प्रक्राइब है बड़े का चोटे का दोन्यूंखां तो यह, यह ज works, हम जबता से ऩिष्य हम दिल्ली की जफीर अखाव करते हैं कि अपना कंडिडेट's धूंदों कोई यह ठगों की पार्टियों में मत जो अपना पर्टियों Dios किसी बड़ी पार्टी में जाने की. जरुत कम से कम इस चुनाव में तो ऐसा आदमी ढूंडो जो आपका अपना आदमी हो किसी द्वारा किसी पार्टी द्वारा आपके उपर धोपा ना गया हो अपने कंडिडेट्स खुद चुनिए आपने वोट देनी है और कॉर्परेशन में तो कम से कम अपने लोग जिता के भेजि या किसी चोटी पार्टी से लड़वाएं और इन बड़ी पार्टीों का पूरी तरीके से भहिशकार करें हम लोग ठग हैं क्या हम लोगों ने कुर्बानियां दिये अर्विन केजरिवाल ने कौन सी कुर्बानी दी ती उसकी पहले की शकल और बात की शकल देखिए और हमा वाल की जो यह ठग पार्टी है उसने दिल्ली दंगों में मैं साफ तोर पर बताना चाहता हूं जब जो सरकारी वकील हैं वो बड़े ठक की पार्टी वाले रखने के लिए हामी अर्विंद केजरिवाल के वकीलों ने हाई कोट में बढ़ी जब हम मना कर रहेते हम इस बात के के लड़ रहेते के जो सरकारी वकीलों ने होते हैं वो जो सरकारी वकील जिस अदालत के हैं वही रहने चाहिए दिल्ली पुलिस को इस बात का मौका नहीं मिलना चाहिए कि वह अपने प्राइविट वकील ले और उनको सरकारी वकील बनाएं तो इसी अर्विंद केजरिवा लिए सब्सक्राइब के वकीलोंने इस बात के लिए हाँ की थी तो दोनों ठाग मिले उए हम लोगों की कॉर्बानिया है इन लोगों की शकले देखि आप यह हजारों लखो करूट रुप fiance दोनों चुरा चुकें देश के इनकी शकलें देखिये और हमारी शकले दे हैं हम इस बारे में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि देखिए जो मोदी जी ने कहा था कि हमने हिंदू को अरेक्षन दिया है आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने मोदी जी की इस बात पर मोहर लगा दिया और यह डेफिनेशन हिंदू कौन है हमारे देश में वह क्लियर कर दिया ब्रामन, चत्रिये और वैश है इनी को सिरफ EWS कोटा मिल सकता है और इनी के लिए मोदी जी कह रहते हैं कि हमने हिंदू के लिए कोटा या रिजर्वेशन की है तो अब यह साफ हो गया है कि SC, ST, OBC और माइनौर्टी के लोग के अलावा जो यह ब्रामन, चत्रिये, वैश है यही हिंदू हैं, इसलिए इनके लिए कोटा है और एक दूसरी बात और आज सुप्रीम कोट ने तै कर दिये के 50% का जो गैर समिधानिक होना, 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन अब गैर समिधानिक नहीं रहा है, इसलिए हम लोगों की डिमांड यह है कि अब जिसकी जितनी संक्या भारी, उतनी उसकी हिस्सेदारी के हिसाब से 100% रिजर्वेशन देश में होनी चाहिए, इसके लिए हम बड़ा अंदोलन छेड़ेंगे, बानु जी और हम मिलके और रितु जी मिलके और देश की सभी पार्टियों से जो बाबा साब के आईडियोलोजी पे चलती हैं और जो हिंदू हैं, जो मनुवादी मानसिक्ता से आते हैं ब्रामन चत्रिय वैश उनको 10% दिये हैं, उनका 1.5% अभी भी बाकी है, हम लोग ये कहेंगे कि उनको 1.5% और दिया जाए, उसके अलावा कुछ नहीं, उसके अलावा उनको एक बूंद या एक जर्वा बराबर इस से ज्यादा 1.5% से नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि वो उनके अधिकार और हक से ज्यादा है, जो लोग ये समस्ते हैं, ये जो ये ध्रम फेलाया जा रहा है, किसा मोदी तो OBC है, इस फैसले के बाद इस बात पर पक्की महर लग गई है, मैं तो पहले से कहतारू छटा हु प्योग करके अपनी उस समाज को जो है OBC में डाल लिया, OBC केटेगरी में, लेकिन इस फैसले के बाद मोदी की ये कहने के बाद कि हमने हिंदूों को दिया है, और इस फैसले के बाद महर लगने के बाद ये बात पक्की हो जाती है, कि जिन लोगों की दिमाग में गलत मैमी आठ साल हो गए हैं, और कितनी दिर तक बनना चाहोगे या आपको तेह करना है, और दूसरी बात, सरकार के साथ साथ हम बहुत पहले से कहते रहे हैं, अदालत भी आपको न्याए नहीं देगी, इस देश में न्याए किसी के लिए नहीं है, सिर्फ उनी के लिए है, जिनके ह परहचासाब की बात को आगे बढ़ा करता हूँ, जो सुप्रीम कोट कल तक ही यह कहती थी, कि 50% से ज्यादे आरक्षन नहीं होगा, अब 50% तो है ही, इसके साथ साथ में 10% और हो गया यह, यानि कि 50% तो पहले ही पक्का कर रखा था सबरनों के लिए, ब्राम्मान बनिया उ ठाकर हो गया, यानि छत्रियों के लिए, अब यह 10% और हो गया, मतलब सीधा सीधा जिनकी आबादी इस देश में साड़े 11-12%, यह जादे जादे 15% पान लो, उनके पास में, जो आज की तारिक में रिजर्व है, जो रिजर्व कोटा है, वो 60.5% है, इस से बड़ा जंदा रहना है, तो उससे संगर्श करना पड़ेगा, उससे बाबा साहब के बताई हुए रास्ते पर चलना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, बहुजन नेता तो अभी भी हैं, लेकिन समाज नहीं समझ पारा कि बहुजन नेता को ने, केवल राजनीती में रहने वाले लो या भई वो भी ओबी सी है, अब कैसा ओबी सी है, आपके सब के सामने आ गया, सो समाज को समझना पड़ेगा कि उसका असली नेता कौन है, कौन उनके लिए लड़ रहा है इमानदारी से, कौन इस काबिल है, और कौन उन्हें उनका हक दिलाफ सकता है, नहीं इनकी आखे बह दिल्ली में शाद एकाद दो जिगे मुश्किल से रही हुए, वारना जहां जहां भी 25-26 जगे आंदोलन चलाता, मैं व्यक्तिकत रूप से वहां पर गया, आंदोलन को संबोदित करने, जहां भी मैं गया, मैंने अपना फोन नमबर नक्यवल अनाउंस किया, मुबाइल फो आते हैं, तब समाज को धोका देने वाले जो आपके बीच के निता हैं, उनके बताए हुए लोग आपको याद आते हैं, तब नहीं आता, तो गलती किस की हिसम है, हमारी गलती नहीं है, गलती है समाज की, जो समझ नहीं पा रहा कि उसके लड़ाई लड़ने वाले असली ल हो एक-एक नेता की ये जो भी है जो ठग हैं इनकी एक-एक बात अच्छी तरह से बताई समझाई लोगों को कानूनी रूप से बताई समझाई कानून समझाया आज वही सारी चीज़ें हो रही है मैंने मार्च के महीने में मैंने कहा था जब 2021 में और रुद्रपुर में वह थी मीटिंग बहुत बड़ी मीटिंग दिया मैंने कहा था कि सरकार की इतनी वाकात नहीं है कि किर्शी कानून वापिस नहले उसे वापिस लेने पढ़ेंगे इनी भाषा में कहाता है इसी लेजे में कहाता और आखिरकार मुधी सरकार ने वह वापिस लिए हम तो हर बात बता रहे हैं हर बात समझाने की कोश्चित करने समझे न तो आपको है न भागवान बुद्ध से भी पूछा एक बहुत बड़ी बात है मैं इसे सो मैं देखता हूं कुछ लोग तो वाकई में ऐसे हैं कि उनको ग्यान मिल गया है हैं इतने समझदा लेकिन कुछ ऐसे अभी ढुलमूल से हैं पर कुछ को तो ऐसे लगता हूं को कुछ है समझ में नहीं यह सब कुछ क्यों है प्लीज बात सुनिए बीच में बोलने से पहले बात सुनिए आप ठीक है तो उन्होंने भगवान बुद्ध न समझाया उन्होंने कहा कि आप कहां के रहने वाले हैं तो उसने कहा कि मैं ही का नहीं आप यहां शावस्ती के तो नहीं है शावस्ती की सभा की बात उन्हें कहा कि नहीं मैं रहने वाला तो पटना का हूं पार करता हूं तो उनूंँरों का वी आप से कितने लोग मिले होंगे तो मगद का रास्ता पूचा होगा बता दिया साहरे बाथ क्योंगें आ cel ब मतायां पहूंच वह होंगे मगद किसी बात करें पहुंचे जर यही बात तो मैं भी कह रहा हूं मैं बताई तो रहा हूं, रास्ता दिखा रहा हूँ, लोगों को समझा रहा Roya लेकिन मंजिल पर तो वही पहुचेगा जो चलेगा हम बता रहे हैं, समझा रहे हैं। चलना समाझ को जब उनोंने बोला है, उनोंने ये नहीं बोला, बड़ा होने वाला उन्होंने ये कहा कि आपको बताए जाएगा विचार करके क्या होने वाला है आगे की रणनीती आगे का फैसला कैसे होगा आपको बताए जाएगा